Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश राइटर और पोइट D. H. Lawrence की एक प्रोस वर्क के बारे में जिसका नाम है The Fox. इसे 1922 में पब्लिश किया गया था द डायल में। फ्रेंड्स, ये प्रोस वर्क एक नॉवेला है। नॉवेला ऐसे प्रोस को कहा जाता है जिसकी लेंथ जो होती है वो एक शॉर्ट स्टोरी से ज़्यादा होती है, लेकिन एक नॉवेल से छोटी होती है, एक नॉवेल से कम होती है। इसकी जो एवरेज वर्ड लिमिट है वो 17,000 से 40,000 वर्ड्स के बीच में होती है। फ्रेंड्स, इस नॉवेला में लॉरेंस ने बताया है कि किस तरह लव और हेट्रेड ये दोनों इतने स्ट्रॉन्ग इमोशंस हैं कि ये लोगों की लाइफ को बदल कर रख देते हैं। किस तरह ये इमोशंस एक दूसरे के लिए नफ़रत पैदा कर देते हैं और लोग एक दूसरे को देखना भी नहीं चाहते, तो कभी-कभी किसी से कोई बहुत ही बड़ा क्राइम तक करवा देते हैं। ये स्टोरी साइकोलॉजिकल रिलेशनशिप्स को डिनोट करती है। तीन कैरेक्टर्स हैं और तीनों की जो रिलेशनशिप है वो स्टोरी के आगे बढ़ते ही किस तरह से चेंज होती है ये हमें बताया गया है। फ्रेंड्स, ये जो टाइटल है The Fox, ये लिटरली और साथ ही सिंबॉलिकली दोनों ही रूप से इस नॉवेला के लिए बहुत सही है और ये बात आपको पूरी स्टोरी जानने के बाद ही सही तरीके से समझ में आएगी। फ्रेंड्स, D. H. Lawrence का पूरा नाम था डेविड हर्बर्ट लॉरेंस। वो एक इंग्लिश राइटर और पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 11 सितंबर 1885 में और उनकी डेथ हुई थी 2 मार्च 1930 में। वो कई सारे टॉपिक्स पे लिखा करते थे जैसे sexuality, emotional health, vitality, instinct इस तरह के। और फेमस वर्क्स जो उनकी थी उसमें sons and lovers, women in love, snake ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस स्टोरी को पढ़ते हैं और इसे समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस स्टोरी में सिर्फ तीन ही कैरेक्टर्स हैं। इस स्टोरी की शुरुआत होती है Berkshire डिस्ट्रिक्ट के एक बेली फार्म में, जहां पर दो वुमेन नेली मार्च और जिल बैनफोर्ड, ये दोनों मिलकर एक फार्म को चलाने की कोशिश कर रही हैं और अपने फार्म में इन्होंने एक भी मेल लेबरर्स को नहीं रखा है, यानी कोई आदमी इनके साथ काम नहीं करता है। ये दोनों औरतें ही उस फार्म को चलाती हैं और जो भी उससे कमाई होती है ये दोनों आपस में शेयर करके रख लेती हैं। फ्रेंड्स, अब इन दोनों लेडीज़ में ये जो नेली मार्च है ये थोड़ी मैस्कुलिन टाइप की है, यानी थोड़ी हट्टी कट्टी है, और जो जिल बैनफोर्ड है ये बहुत ही पतली दुबली है, बहुत ही लीन है।
लेकिन ये दोनों ही वुमेन अपनी लेट ट्वेंटीज़ में हैं और बहुत जल्दी थर्टी इयर्स की होने वाली हैं, लेकिन ये अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड हैं और अपनी लाइफ में इन्हें किसी मेल की, किसी आदमी की ज़रूरत फील नहीं होती है। इनका विश्वास है कि ये दोनों ही एक दूसरे के लिए काफ़ी हैं और इन्हें किसी और की ज़रूरत नहीं है। अब फ्रेंड्स, ये जो फार्म है, ये जो बेली फार्म जहाँ ये दोनों रहती हैं, वहाँ पर एक Fox ने बहुत ही प्रॉब्लम मचा दी है। वो इनकी पोल्ट्री से हेंस को, चिकन्स को चुरा लेता है और खा लेता है और साथ ही इन्हें बहुत परेशान करता है, इनके कैटल्स पर भी अटैक कर देता है। तो ये जो नेली है ये उस Fox को शूट करने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही वो गन उठाती है उस Fox की तरफ तो वो उस Fox की मैस्कुलिनिटी में खो जाती है। यानी ये जो Fox है ये एक मेल Fox है और इससे एक तरह से कहें तो एक पावर रेडिएट हो रहा है। नेली को लगता है उस Fox से एक पावर रेडिएट हो रहा है जो कि बहुत ही मैस्कुलिन है, बहुत ही एक तरह से कहें तो मर्दाना पावर है। और इतने दिनों तक चूँकि वो किसी मेल से, किसी आदमी से दूर रही हैं, तो वो एक तरह से कहें तो उस Fox की तरफ भी अट्रैक्ट होने लगती हैं और इसलिए ये जो नेली है ये चाह कर भी उस Fox को शूट नहीं कर पाती है। यहाँ तक कि Fox के साथ इस मुलाकात का नेली पर इतना गहरा असर होता है कि कई बार उसके रात में सपने में वो Fox नज़र आता है, उसकी आंखें नज़र आती हैं और नेली बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करती है। अब फ्रेंड्स, इस तरह से ये स्टोरी यहाँ आगे बढ़ी रही होती है कि यहाँ पर एंट्री होती है एक थर्ड कैरेक्टर की, जिसका नाम है हेनरी ग्रेनफेल। ये एक सोल्जर है जो अभी छुट्टी पर है और ये जो फार्म जहाँ ये दोनों विमेन काम करती हैं ये कभी इसके ग्रैंडफादर का था। ये कनाडा से अपनी मिलिट्री के जॉब से छुट्टी पर आया है और अपने फार्म को देखना चाहता है, इसलिए ये दोनों विमेन उसे रहने की इजाज़त दे देती हैं। जिल जो है वो हेनरी को एज अ फ्रेंड देखती है, सोचती है कि कोई बात नहीं, कुछ दिनों के लिए हमारे साथ रहने आया है और सिर्फ उसे एज अ फ्रेंड देखती है। लेकिन ये जो नेली मार्च है इसको हेनरी में वो उस Fox का एक तरह से कहें तो एक प्रीव्यू नज़र आता है, यानी वो उस Fox को हेनरी से कंपेयर कर रही है। अब ये बात यहाँ सोचने वाली है कि चूंकि ये दोनों विमेन काफ़ी समय से आदमियों से जो मेल हैं उनसे दूर रही है, तो इंस्टिंक्टली ये उस मेल की तरफ यानी हेनरी की तरफ अट्रैक्ट हो रही हैं। हेनरी भी इस बात को नोटिस करता है कि नेली कहीं ना कहीं उससे काफ़ी हद तक इफ़ेक्टेड है और इसलिए वो नेली को शादी के लिए प्रपोज़ कर देता है। नेली पहले तो उसकी बात को एक्सेप्ट कर लेती है और शादी के लिए मान जाती है।
क्योंकि उसे लगता है कि हेनरी भी उस Fox की तरह एक मैस्कुलिन पावर रेडिएट कर रहा है और वो उसके आगे झुक जाती है, उसकी शादी के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है। लेकिन बाद में वो उसे एक लेटर लिखती है और उसमें कहती है कि वो उससे शादी नहीं कर सकती क्योंकि उसकी कुछ ड्यूटीज़ हैं, कुछ ऑब्लिगेशंस हैं उसकी फ्रेंड जिल की तरफ, और वो उसे छोड़कर हेनरी के साथ नहीं जा सकती। हेनरी को दूसरे शहर में एक प्लेस मिल जाता है रहने के लिए और वो बहुत ही जल्द इन्हें छोड़कर वहाँ जाने वाला रहता है, लेकिन वो बिना नेली के जाना नहीं चाहता और उससे फिर से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसके साथ चले। नेली दोबारा उसे हाँ कह देती है और वो दोनों शादी करने का डिसाइड करते हैं। लेकिन ये बात जब जिल को पता चलती है तो उसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल जाती है, क्योंकि उसके पास सिर्फ एक ही फ्रेंड थी, एक ही पार्टनर था जिसके साथ वो बातें करती थी, अपनी लाइफ शेयर करती थी, और वो थी नेली। अगर नेली हेनरी से शादी कर लेती तो उसे भी हेनरी के साथ दूसरे शहर जाना पड़ता और ये जो जिल थी ये अकेली रह जाती। तो इसलिए जिल जाती है और नेली से कहती है कि वो ऐसा नहीं करे। नेली के कान भरती है हेनरी के खिलाफ कि तुम उससे शादी मत करो, लेकिन नेली जो है वो एक तरह से कहें तो हेनरी के सामने सबमिसिव हो चुकी है, वो हेनरी की हर बात मानती है, इसलिए वो जिल की बात से एग्री नहीं कर पाती है। जब जिल को लगता है कि वो नेली को नहीं मना पाएगी तो वो हेनरी के पास जाती है और उसे बुरा भला कहती है और कहती है कि तुम मेरी फ्रेंड को अकेला छोड़ दो, लेकिन हेनरी भी इस बात के लिए रेडी नहीं हो पाता। अब उधर जो नेसी है उसे दोबारा से अपने शादी के डिसीजन को लेकर के डाउट्स होने लगते हैं कि क्या वो शादी करके सही कर रही है या नहीं कर रही है। फ्रेंड्स, इस स्टोरी के एंड में हेनरी जो है वो उस Fox को मार देता है, उस Fox को शूट कर देता है, वही Fox जो इनके फार्म में डिस्टरबेंस क्रिएट कर रहा है। लेकिन साथ ही वो एक और मर्डर कर देता है और वो मर्डर करता है जिल ब्रैनफोर्ड का। उसे लगता है कि ये जो जिल है ये नेली से मेरी शादी नहीं होने देगी और इसीलिए इसे रास्ते से हटाना ही सबसे सही रहेगा, तो इसलिए वो जिल को मार देता है, उसका मर्डर कर देता है। अब ये बात पीछे छूट जाती है और हेनरी और नेली की शादी हो जाती है, लेकिन नेली अपनी शादी से खुश नहीं है, वो हेनरी के साथ रहकर खुश नहीं है और अपनी पुरानी लाइफ में वापस से जीना चाहती है, जहां वो अपनी फ्रेंड के साथ बहुत ही आराम से अपना समय बिताती थी उस फार्म में घूमते हुए। और फ्रेंड्स, यहीं पर ये स्टोरी एंड कर जाती है। इस स्टोरी का टाइटल The Fox यहाँ पर ना सिर्फ उस एनिमल के लिए है बल्कि हेनरी के लिए भी है, क्योंकि हमें पता है कि एक Fox जो होता है वो बहुत स्लाई होता है, धूर्त होता है, और हेनरी ने भी यहाँ पर कुछ ऐसा ही कैरेक्टर दिखाया। उसे जब डाउट हुआ कि नेली उससे शादी नहीं करेगी तो उसने उस अपने शादी के इस रास्ते में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी उसे ही हटा दिया और उसने जिल का मर्डर कर दिया। तो फ्रेंड्स, ये थी D. H. Lawrence की शॉर्ट नॉवेला The Fox.